Hi, welcome to my channel. इस video में सॉल्व करेंगे question number two, construct a quadrilateral ABCD where AB is equal to 5.5 centimetre, BC is equal to 3.7 centimetre, angle A is equal to 60 degree, angle B is equal to 105 degree and angle D is also given, that is 90 degree. लेकिन आपको यहाँ पर इस प्रॉब्लम में थोड़ा सा ध्यान रखना है, ठीक है, इस तरह के प्रॉब्लम्स में जिसमें टू sides दिया हो और थ्री angles दिया हो। इसमें क्या ध्यान रखना है कि जो टू एडजेसेंट sides दिए रहते हैं, मीन्स ए बी और बी सी, इन इनके जो वर्टिसेस होते हैं उन पर एंगल आपको पता होना चाहिए, तभी आप इसको कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं। जैसे कि आपका ए वर्टेक्स है, इस पर 60 पता है, बी वर्टेक्स है यहाँ पर 105 पता है, लेकिन सी वर्टेक्स पर पता नहीं है। ठीक है, आपको बी सी लेंथ पता है और सी वर्टेक्स पर एंगल नहीं पता। तो पहले पहले आप क्या करेंगे कि इस एंगल को फाइंड करेंगे, और वो हम फाइंड कर सकते हैं by using angle sum property of a quadrilateral. तो first of all we will find angle C. Okay, we know by angle sum property of a quadrilateral that sum of all these angles is equal to 360. Okay, हम ये जानते हैं। अब यहाँ पर जो आपको थ्री angles पता हैं उनको पुट कर देंगे और इक्वेशन जो बनेगा उसको सॉल्व करेंगे तो एंगल सी मिल सकता है आपको। तो हमने ऐसा कर लिया। अब यहाँ पर तीनों angles को ऐड करके यहाँ माइनस कर देंगे 360 में से, तो आपका एंगल सी मिल जाएगा। ओके, तो हमारा मिल चुका है 105 डिग्री। इसको हम यहाँ नोट कर लेंगे, 105 डिग्री आपका एंगल सी आ चुका है। अब हम कंस्ट्रक्ट करना स्टार्ट करेंगे, तो किसी भी एक साइड से आप कंस्ट्रक्शन स्टार्ट कर सकते हैं। तो ए बी को हम पहले ड्रा करेंगे 5.5 centimetre, after that we will make angles. Okay, let us start. Okay, तो हमने A B 5.5 centimetre draw कर लिया है। नाउ ए पर हम एक रे बनाएंगे 60 डिग्री एंगल बनाते हुए, तो यूज करेंगे हम प्रोटेक्टर। ओके, ध्यान दीजिएगा ए बी आपका राइट साइड में ऐसे जा रहा है, तो आप यहाँ पर ऊपर वाले बाहर वाले स्केल का यूज करेंगे, ये बाहर वाला। तो हम यहाँ पर देखेंगे 60 कहाँ है, 60 आपका यहाँ पर है, तो यहाँ पर एक पॉइंट मार्क कर लेंगे। ओके, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने 60 डिग्री का जो मार्क है मैंने बना लिया है। अब ए पॉइंट और ये जो पॉइंट हमने मार्क किया है 60 डिग्री एंगल के डायरेक्शन में, इन दोनों को ज्वाइन करते हुए हम एक रे ड्रा करेंगे। ओके, हमने एक रे ड्रा कर लिया है ए एक्स, इसका नाम दे देते हैं ए एक्स। आफ्टर that यहाँ पर एंगल को हम लिख लेंगे, ये आपका 60 डिग्री हो गया। अब ये बी पॉइंट पर हमें एंगल बनाना है 105 का। ध्यान दीजिएगा बी ए आपका लेफ्ट साइड में है, सो हम नीचे वाले स्केल का यूज करेंगे। सो आप यहाँ पर बनाएंगे 105, तो 100 और 110 के बीचों बीच जो आपका पॉइंट दिया हुआ है वहाँ पर एक पॉइंट मार्क कर लेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पर 105 डिग्री पर मैंने मार्क कर लिया है। तो अब ये जो बी पॉइंट है, बी पॉइंट से और इस जो हमने मार्क किया है यहाँ पर पॉइंट, इस पॉइंट से होते हुए हम एक रे ड्रा करेंगे दूसरी, उसका नाम हम देंगे बी वाई।
तो हमने बी वाई एक रे खींच लिया है और इसका जो डायरेक्शन है इस रे का वो ए बी से 105 डिग्री बनाते हुए मैंने बना दिया। अब हमें करना क्या है कि बी पॉइंट को सेंटर मान करके 3.7 सेंटीमीटर का रेडियस लेकर के आपको एक आर्क खींचना है जो इस रे को, बी वाई रे को क्या करेगा, सी पॉइंट पर इंटरसेक्ट करेगा। ओके, हमने एक आर्क ड्रा कर लिया है और this point of intersection is C. आप देख सकते हैं सी पर हमें 105 डिग्री का एंगल बनाना है जो एक्स को कट करते हुए कहीं से जाएगा एंड दैट पॉइंट जहाँ पे कट करेगा वो पॉइंट क्या मिलेगा आपको डी। तो आप यहाँ देख सकते हैं सेंटर से जो है हमें ये सी बी जो लाइन है वो नीचे की तरफ है, तो हम यहाँ पर यूज करेंगे नीचे वाले स्केल का। तो यहाँ पर 10 20 30 ऐसे करके, तो यहाँ पर है 105 डिग्री, तो 105 डिग्री देखेंगे कहाँ पर है, तो आपका यहाँ इस पॉइंट पर आ रहा है आपका 100 और 110 के बीच में यहाँ पर। तो यहाँ पर एक मार्क कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर 105 डिग्री पर हमने मार्क कर लिया है। ओके, तो सी पॉइंट और जो हमने पॉइंट रखा था यहाँ पर 105 डिग्री के डायरेक्शन में बी सी के, तो हमने ये ज्वाइन कर दिया और उसके डायरेक्शन में हमने एक रे ड्रा किया सी जेड, इसको बोल सकते हैं आप सी जेड। आप सारे रेज को एक अलग अलग नाम देते रहेंगे तो सही रहेगा। तो सी जेड हमने ड्रा किया, तो यहाँ पर इस पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन जो आ चुका है वो C Z and A X का, वो आपका पॉइंट है आपका डी। तो हमारा यहाँ पर रिक्वायर्ड जो quadrilateral है वो कंस्ट्रक्ट हो चुका है और आप यहाँ पर मेजर करके देख सकते हैं कि ये 90 डिग्री ही होगा। ठीक है, आप सोच रहे होंगे कि इस 90 डिग्री का तो यूज़ हमने किया ही नहीं, तो बिल्कुल आप 90 डिग्री का यूज़ नहीं किए हैं, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन ये आपका 90 डिग्री ही है। ओके।